Dear Students, मैं डॉक्टर अलका पारिक, Associate Professor Home Science हम लोग Human Development यानि बाल विकास पढ़ रहे हैं और पिछली कक्षा में हमने Heredity के बारे में यानि अनुवान चिक्ता के बारे में विस्तरत अध्यान किया आज हम वातावरण या Environment के बारे में पढ़ेंगे किसी भी बालक के विकास में Environment का बहुत Important रूल होता है अब वातावरण किसे कहते हैं तो बच्चों व्यक्ति के चारों और जो कुछ भी बाहरी शक्तियां विद्यमान हैं वही उसका वातावरण कहलाता है वातावरण के अंतरगत सभी भाहिये शक्तियां, प्रभाव, परिस्थितियां, सम्मिलित हैं जो जन्म के बाद व्यक्ति को शारेरिक, मानसिक, बौधिक, नैतिक, चारित्रिक, सामाजिक, आधिविकास को प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से प्रभावित करती है। अगर सरल शब्दों में हम कहें तो व्यक्ति के चारों तरफ जो कुछ में विद्यमान है वही उसका बातावरण है बातावरण को ही परियावरण भी कहते हैं परियावरण दो शब्दों से मिलकर बना है परी प्लस आवरण परी का अर्थ है बाहरी या चारों ओर तथा आवरण का अर्थ है ढपना अतव वे सभी वस्तुएं जिन से व्यक्ती चारों ओर से घिरा हुआ है और वह उसका पर्यावरण या वातावरण कह रहता है परियावरन के अंतरगात सभी भातिक और अभातिक वस्तुएं सम्मिलित हो जाती है जो की बालक के विकास में महतुपूर्ण प्रभाव डालती है और इसलिए बातावरन एक अत्यन्त ही महतुपूर्ण और प्रमुक कारक है जो बालक के विकास को प्रभावित करता है संक्षेप में यदि वंशानु प्रम को छोड़ दिया जाए तो बालक के विकास को प्रभावित करने वाले शेश सभी कारग वातावरण के अंतरगती आते हैं वातावरण की परिभाशाएं अगर देखें तो विभिन मनो वैज्यानिकों ने वातावरण की अलग-अलग परिभाशाएं दी हैं पी जिस बर्ड के अनुसार परिआवरण बहु कोई भी चीज है या किसी एक वस्तु के चारों ओर से घिरे हुए है और उसे प्रत्यक्ष रूप से प्रभावित करती हैं बोरिंग, लैंग-फील्ड और वील्ड के अनुसार व्यक्ति के वातावरण के अंतरगत उन सभी उद्धीपनों का योग आता है जिने वह जल्म से लेकर मृत्यू परियंद तक रहेंड करता रहता है और अगर हम देखें इस स्लाइड में तो एन्वायमेंट का मतलब होता है नर्चर यानि जो हमें नर्चर करता है ग्रो करने में हेल्प करता है वह सभी कुछ जो एक बच्चे के चारों तरफ प्रेजिंट होता है और उसे प्रभावित करता है जैसे की परिवार, विद्याले, पडोसी, मीडिया, इत्यादी गर्भावस्ता से ही वातावरन का प्रभाव बालक के विकास पर पढ़ने लगता है यदि गर्वती माता को गर्भावस्ता के दौरान संतुलित और पौश्टिक भोजन खाने को नहीं दिया जाए तो वह कुपोशित और अल्पवजन बालक को जन्म देती है ऐसा बालक जन्म से ही रक अल्पता और अन्य बीमारियों से ग्रसित हो सकता है जन्म के बाद भी बालक को उचित वातावरन प्रदान कर एक सुयोग्य, कर्मट और करतव्य निष्ट इंसान बनाया जा सकता है इसी संबंध में प्रसिद मनोवैज्यानिक वाटसन का कहना है तुम मुझे नवजाच शिशु दो, मैं उसे जो चाहे बना सकता हूँ उन्होंने जोड देकर कहा कि बालक का वंचानुक्रम भले ही कुछ भी हो परन्तु मैं उसे प्रसिद डॉक्टर, इंजीनियर, नियायधीश, व्याख्याता, व्यग्यानिक आदी कुछ भी बना सकता हूँ अध्येनों से यह सिद्ध हुआ है कि दो व्यक्तियों के वंचानुक्रम समान होने पर यानि समान मातापिता होने पर भी यदि वातावरनिय भिन्नता हो तो उनमें व्यक्तिगत विभिन्नताएं पाई जाती है बालक के विकास में बातावरन का प्रभाव किस प्रकार पड़ता है यह एक अत्यन्थी रोचक विशय है यदि एक प्रतिभाव शाली और बुद्धिमान बालक को गलत संगती में डाल दिया जाए तो उस संगती में पढ़कर वह अपराधिक प्रभृति का ही बालक बनेगा और इसी प्रकार अगर एक सामान्य बुद्धि के बालक को उचित वातावरन प्रदान किया जाए और अच्छी संगती में रखा जाए तो वह एक अच्छा व्यक्ति बन जाता है और जीवन में अवश्य ही कुछ न कुछ अच्छा ही करता है वातावरन कई प्रकार के होते हैं भौतिक वातावरन, मनोवैज्यानिक वातावरन, जन्म पूर्व वातावरन, जन्म के बाद का वातावरन, पारिवारिक वातावरन, परिवार का आंतरिक वातावरन, परिवार की संग्रचना सामाजिक और आर्थिक तशा बालक का अभिभावक से संबंध विद्याले का वातावरण सांस्कृतिक वातावरण और सामाजिक वातावरण वातावरण के अंतरगत सबसे पहले आता है परिवार का वातावरण और परिवार से परिवार का सामाजिक आर्थिक दशा पेरिंट्स का बच्चे के साथ में एक ऐसा इंटरैक्शन है परिवार की संग्रचना किस प्रकार की है परिवार का आंतरिक वातावरन किस प्रकार का है ये सभी बच्चे को प्रभावित करता है दूसरा होता है स्कूल और पीर्स य synthes संगसाथी का विद्याले का वातावरन जब बालक थोड़ा बड़ा हो जाता है और विद्याले जाने लगता है तो वहाँ पर अनुशासित रहना सीखता है और उसे विद्याले के नियमों का पालन करना पड़ता है जिसे समय पर विद्याले जाना, सत्य बोलना, कक्षा में शांत रहना, श बच्चे के उपर असर डालती हैं पहला शिक्षक और दूसरा विद्याले के साथ ही है शिक्षक का आचरन और व्यवहार किस प्रकार का है क्योंकि बच्चा शिक्षक को अपना आदर्श मानता है और शिक्षक की बात वह बिल्कुर नहीं टालता तो किस प्रकार के शिक्षक ह इसका बच्चे की upbringing पर direct effect होता है और दूसरा उसके किस तरह के साथ ही हैं किस तरह के friends हैं स्कूल के अंदर क्योंकि जिस तरह की संगत में बच्चा रहता है उसी तरह की आदतें उसके अंदर आती हैं यदि उसके साथ ही पढ़ाई करने वाले हैं और अच्छा आचरन करने वाले हैं तो वह उसी प्रकार की बातें सीखता है लेकिन अगर साथी गंदे खेल खेलने वाले हैं, गाली गलाज करने वाले हैं या पढ़ाई नहीं करने वाले हैं तो बच्चा भी उसी प्रकार की आदतें सीखता है तो इस तरह से सबसे पहले बच्चे का परिवार उसके संग साथी और स्कूल का इफेक्ट होता है उसके बाद में हों और स्कूल का गर का और परिवार का इंटरेक्शन कैसा है परिवार के आसपास उसके किस तरह के friends हैं और संयूक्त परिवार हैं तो वहाँ पर किस प्रकार के लोग हैं और कॉम्मिनटी में किस तरह के लोग हैं इसका डारेक्ट इंफ्लूएंस बच्चे के व्यक्तित्व के विकास के उपर होता है ये एक और स्लाइड है जिसमें पता चलता है कि किस प्रकार से समुदाय का परिवार का बच्चे के विकास के उपर प्रभाव पड़ता है और किस तरह से ये सभी बच्चे के व्यक्तित्व के विकास से जुड़े हुए हैं ये स्कूल का एंवाइमेंट घर के आसपास का एंवाइमेंट किस जगे बच्चा रह रहा है स्कूल किस जगे पर है इन सभी बातों का बच्चे के विकास के उपर इफेक्ट होता है लेकिन अंत में हम ये कह सकते हैं कि एक बच्चे के उपर परिवार और वातावरण दोनों का हेरिडिटी और एंवाइमेंट यानि अनुवान शिक्ता और वातावरण दोनों का ही प्रभाव पड़ता है कोई भी इनसान ऐसा नहीं है कि जो बिना किसी हेरिडिटी के बॉर्ण हुआ हो या बिना किसी एंवाइमेंट के तो किस तरह का एंवाइमेंट उसे मिलता है और किस तरह की हेरिडिटी उसे मिली है इसका उसकी उपर डारेक्ट इफेक्ट होता है अगर हम देखें जैसे बोपाल गैस ट्रैजडी थी तो वहाँ पर जो भी लोग थे उनके बोपाल डिजास्टर जो की 2 दिसंबर 1984 को हुआ था वहाँ पर जो लोग थे उनके जीन्स के अंदर चेंजेज आ गए तो उस समय क्योंकि जीन्स में विक्रते आ गई तो इस प्रकार ही इंपॉर्टेंट रोल होता है तो एक अच्छा ही आनुवान शिक्ता और बढ़िया वातावरण दे करके हम एक बच्चे का समुचत विकास कर सकते हैं थैंक्यू सो मच